फ्रेंड्स, भारत सरकार ने उपभोक्ता मूल्य सूचकांक CPI-IW का इंडेक्स 2001 से बदलकर 2016 कर दिया है। अगर आप केंद्र सरकार अथवा राज्य सरकार के कर्मचारी हैं अथवा पेंशनर हैं तो आपका महंगाई भत्ता जो प्रति छह माह में आपको दिया जाता है उस पर अब असर पड़ना स्वाभाविक है, क्योंकि उसका आधार वर्ष 2001 से बदलकर 2016 कर दिया गया है। तो क्या इसका असर होगा आपके महंगाई भत्ते पर, इसके बारे में आज इस वीडियो में हम जानेंगे। पीसी उपाध्याय digital duniya A2Z में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपको लगता होगा जिस अनुसार मार्केट में महंगाई बढ़ रही है उसके अनुसार आपका महंगाई भत्ता नहीं बढ़ता है। इसका मुख्य कारण यही है क्योंकि इसका आधार वर्ष आज तक 2001 था, जिसको अब बदलकर 2016 कर दिया गया है। तो इस आधार वर्ष को बढ़ाने से आपके महंगाई भत्ते में क्या और कितना असर पड़ेगा, इसके बारे में हम आज इस वीडियो में विस्तार पूर्वक जानेंगे।
इस वीडियो में हम CPI-IW index, consumer price index for industrial workers, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक में जो बड़े बदलाव हुए हैं उसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले यहाँ हम दो महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करते हैं। पहला जो बिंदु है DA यानी कि महंगाई भत्ते की गणना कैसे की जाती है, और दूसरा महत्वपूर्ण बिंदु होगा CPI-IW का आधार वर्ष परिवर्तित किया गया है, साथ ही इसमें कुछ और बड़े बदलाव किए गए हैं। ये बड़े बदलाव क्या हैं और इससे आपका DA किस प्रकार प्रभावित होगा, इसके बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं DA यानी कि महंगाई भत्ते की गणना कैसे की जाती है। तो इससे पहले हमें जानना होगा CPI consumer price index क्या है। यह एक ऐसा गुणांक है जिसमें उपभोक्ता द्वारा वस्तुओं और सेवाओं का जो उपभोग किया जाता है उसको कितना वेटेज दिया जाए, एवरेज ऑफ प्राइसेज, उसका एक बास्केट तैयार किया जाता है, इसे कहा जाता है CPI consumer price index. तो इसके आधार पर हम निकालते हैं DA. तो DA की कैलकुलेशन कैसे की जाती है, देखिए हमें निकालना होता है average of AICPN for last 12 month. AICPN क्या है? All India consumer price index. यह जो है भारत सरकार द्वारा प्रति माह इसका आंकड़ा जारी किया जाता है। जैसे हम अभी वर्तमान में अक्टूबर माह में हैं तो सितंबर 30 तारीख को अक्टूबर माह का AICPN का आंकड़ा भारत सरकार द्वारा जारी किया जाएगा। तो सबसे पहले हमें पिछले 12 माह का जो AICPN है उसका एवरेज निकालना होगा। उसमें से हम माइनस करेंगे 261.42 और उसको मल्टीप्लाई करेंगे 100 से। इसके बाद जो आंकड़ा हमारे सामने आएगा उसको हम डिवाइड करेंगे 261.42। देखिए ये पहले से निर्धारित है। इस प्रकार से हम DA की कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों हम जान लेते हैं हमारे पिछले जो DA अभी भारत सरकार द्वारा फ्रीज किए गए हैं वो कितने हैं, उसका भी हम यहाँ पर खुद कैलकुलेशन करके देखेंगे। तो देखिए इसका फॉर्मूला अभी हमने बात की, average of AICPIN for last 12 month, उसमें से हम माइनस करेंगे 261.42 multiply by 100 divide by 261.42। तो यहाँ पर देखिए जो ये आंकड़े हैं यहाँ पर consumer price index numbers for industrial workers, तो ये भारत सरकार द्वारा हर माह जारी किए जाते हैं ये आंकड़े। तो यहाँ पर हम इन आंकड़ों के आधार पर देखेंगे। देखिए ये अभी आंकड़े हैं यहाँ पर। तो पहले हम एग्जाम्पल ले लेते हैं DA फ्रॉम जनवरी 2020, जो 2020 में हमारा DA ड्यू हो चुका है और जो अभी वर्तमान में फ्रीज किया गया है वो कैसे होगा, तो इसको आप खुद निकालना जान जाएंगे। देखिए तो AICPIN का एवरेज निकालेंगे हम कब से, फ्रॉम जनवरी 2019 से दिसंबर 2019 तक। यानी कि हमें अगर जनवरी का निकालना है तो पिछले साल जनवरी से दिसंबर तक का हम यहाँ पर AICPIN का एवरेज निकालेंगे। और यदि हमें जुलाई का आंकड़ा चाहिए, जुलाई का DA कितना बढ़ेगा, तो उसके लिए हम जुलाई से जून तक के आंकड़े यहाँ पर एकत्रित करेंगे। तो यहाँ पर देखिए जनवरी 19 से दिसंबर 19 तक के आंकड़े अभी आपने देखे होंगे। देखिए जनवरी 19 में था 307 इंडेक्स और दिसंबर 19 में 330। तो इसका हम आंकड़ा यहाँ सभी को जोड़ करके देखिए टोटल आता है 3809, उसको डिवाइड कर लेंगे 12 से। तो इस प्रकार हमारा जो ए आई सी पी I N का एवरेज आएगा पिछले साल का 317.42। तो पुनः देखिए सूत्र में हम यहाँ लगाएंगे इसको 317.42, ये तो पिछले साल का जो एवरेज है ए आई सी पी I N का, उसमें से हम माइनस करेंगे 261.42, इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम 100 से और डिवाइड करेंगे 261.42 से। तो इस प्रकार देखिए 56 into hundred upon two six one point four two, यानी कि 5600 को हम इससे डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास जो आंकड़ा तैयार हो गया आया 21.42। तो दोस्तों एक चीज़ यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा, देखिए जब DA की गणना की जाती है तो जो पॉइंट में चाहे 90 हो 95 हो उसकी गणना नहीं की जाती है। तो यहाँ पर हम केवल 21 लेंगे, 21। तो अब DA देखिए जनवरी 2020 से हमारा DA कितना ड्यू हो चुका है 21.42, और पिछला जो DA था वो था 17%। तो 21.42 में से 17 घटाएंगे हम तो यहाँ पर आएगा 4.42, लेकिन 0.42 यहाँ पर काउंट नहीं होगा। तो हमारा जो DA है 4% की उसमें बढ़ोतरी होगी। तो ये तो था जनवरी 2020 से DA कितना होगा। अब देखिए हम दूसरा उदाहरण ले लेते हैं DA फ्रॉम जुलाई 2020। तो इसके लिए देखिए पुनः हम जो पिछला ए आई सी पी I N का इंडेक्स है उसको हम देखेंगे जुलाई 2019 से लेकर जू-, जू-, जून 2020 तक, यानी कि पिछले 12 महीने का, और इसको जोड़ करके यहाँ पर आता है, देखिए आप वहाँ चेक कर सकते हैं उसको, उसका जो योग है देखिए एक बार पुनः हम इसको यहाँ चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे देखिए जून 2019 यानी कि 316, और यहाँ पर हम करेंगे जुलाई 2019 से लेकर के जून 2020 332। तो इसका हम यहाँ पर एवरेज निकाल लेंगे। तो इसका हम एवरेज निकालेंगे तो यहाँ पर देखिए इसका एवरेज आता है 3919, इसको डिवाइड करेंगे 12 से और इसका आंसर आएगा 326.58। पुनः इस सूत्र में हम यहाँ पर लगा लेंगे तो ए आई सी पी I N का एवरेज हमारा आया था 326.58, इसमें से हम माइनस करेंगे 261.42 और मल्टीप्लाई 100 से करेंगे, डिवाइड करेंगे 261.42 से। तो देखिए यहाँ आया 65.16 into hundred upon two six one point four two, ये टोटल आ गया देखिए 6516। इसको हम डिवाइड करेंगे 261.42 से, तो यहाँ पर देखिए हमारे सामने जो आंकड़ा तैयार होके आया 24.92। जैसा कि अभी मैंने कहा था 0.92, देखिए अगला जो गुणांक है उसके पास है, लेकिन फिर भी इसको DA में काउंट नहीं किया जाता, लेकिन ये हमारे अगले DA के लिए फ़ायदेमंद होगा। 1% लगभग आप ये मान के चलिए कि ड्यू हमारा DA जो है ड्यू हो चुका है। तो अब देखिए यहाँ पर कितना आंसर आया 24.92, इसमें से हम माइनस करेंगे पिछला जो प्रतिशत है 21%। तो इस प्रकार अभी वर्तमान में जुलाई 2020 से जो हमारा DA ड्यू हो चुका है वो है 3%। तो ये तो था अभी तक का आंकड़ा आधार वर्ष 2001 के आधार पर।
अब दोस्तों देखिए, इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या थी, पिछला जो आंकड़ा है 2001 के आधार पर, उसमें कुछ वस्तुओं में हमें जैसे खाद्य वस्तुओं को ज़्यादा भार दिया गया था, और जबकि आजकल हमारे खर्च कम होते हैं खाद्य वस्तुओं पर, अन्य खर्चे ज़्यादा होते हैं, तो अब आधार वर्ष बदल दिया है तो ये गुणांक निश्चित ही प्रभावित होंगे और हमारा DA अच्छा, अच्छी मात्रा में बढ़ेगा। तो देखिए अब हम बात कर लेते हैं CPI-IW आधार वर्ष में क्या-क्या बदलाव किए गए हैं। तो देखिए अभी तक आधार वर्ष 2001 था और अब इसका आधार वर्ष बदल कर कर दिया गया है 2016। और देखिए ये बदलाव जो है 15 साल बाद पहली बार हुए हैं। भविष्य में एक चीज़ और तय की गई है, हर 5 साल बाद ये बदलाव होते रहेंगे। जो आधार वर्ष है इसको परिवर्तित किया जाएगा हर 5 साल में। तो देखिए प्रमुख बदलाव क्या-क्या हैं। पहला जो बदलाव है 2001 के आधार पर पहले 78 केंद्र बिंदु होते थे और वर्तमान में 2016 के आधार पर 88 केंद्र बिंदु बना दिए गए हैं, यानी कि इसका क्षेत्र विस्तृत कर दिया गया है। दूसरा जो इसका महत्वपूर्ण बिंदु है सैंपल साइज में बढ़ोतरी। क्या है ये सैंपल साइज? देखिए पहले जो परिवार हैं, जिन परिवारों से आंकड़ा लिया जाता था वो थे 41,040 और अब यह बढ़ा करके कर दिया गया है 48,384। तो इससे भी जो इसका गुणांक आएगा उसमें ज़्यादा गुणवत्ता होगी, ज़्यादा क्लियर रहेंगे वो। तीसरा जो है खुदरा मूल्य के आंकड़े। तो खुदरा मूल्य के आंकड़े जो आज तक एकत्रित किए जाते थे 289 मार्केट से किए जाते थे और अब इसको बढ़ा करके हम 317, 317 बाजारों से खुदरा मूल्य के आंकड़े एकत्रित करेंगे नए आधार वर्ष के आधार पर। तो इससे भी हमें जो है जो आंकड़ा आएगा वो बिल्कुल सही और सटीक होगा। चौथा जो है खाने पीने का जो हिस्सा था उसको घटा दिया गया है। पहले देखिए आज से 15 या 20 साल पहले क्या होता था, लोगों का जो खाद्य रसद सामग्री आदि होती थी उसमें खर्च ज़्यादा होता था, लेकिन वर्तमान समय में हमारे अन्य खर्च अधिक हो चुके हैं, खाद्य सामग्री में कम खर्च होता है, तो इसको भी इसमें शामिल किया गया है, जो कि DA में बढ़ोतरी के लिए बहुत ही लाभदायक होगा। अगला परिवहन, संचार और व्यक्तिगत खर्च का जो हिस्सा है उसको बढ़ा दिया गया है, यानी कि परिवहन आदि में जो हमारे खर्च होते हैं उन खर्चों का इंडेक्स बढ़ा दिया गया है। साथ ही जो मादक पदार्थ हैं उनमें आजकल देखिए खपत धीरे धीरे घट रही है, तो उसका हिस्सा भी यहाँ पर 2.27 से घटा करके 2.07 फीसदी कर दिया गया है। तो देखिए एक बार हम यहाँ पर एक उदाहरण देख लेते हैं। पहले जो 2001 का जो श्रृंखला थी और जो 2016 में अभी नई श्रृंखला की गई है, तो देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं भोजन पर। तो पहले देखिए जो ये यहाँ ब्लू कलर में यहाँ पर दिया गया है, देखिए स्काई ब्लू, भोजन में 46.2% और वर्तमान में इसको घटा करके भोजन और पेय पदार्थ में 39.17 इसको वेटेज दिया गया है। साथ ही देखिए यहाँ पर पान सुपारी तंबाकू आदि में 2.27 पहले था और वर्तमान में 2.07 कर दिया गया है।
ईंधन और बिजली में जो पहले था 6.43 उसको घटा करके अब 5.5 परसेंट कर दिया गया है, जो कि मुझे उपयुक्त नहीं लगता है। साथ ही इसके बाद देखिए घर घर खर्च में पहले जो था 15.27 परसेंट इंडेक्स था, जिसको अब बढ़ा करके 16.87 किया गया है, ये भी फायदेमंद है। साथ ही वस्त्र, जूता, चप्पल आदि में 6.57 था और इसको भी घटा दिया गया है 6.08। और जो विविध चीज़ें हैं जिसमें आजकल हमारा खर्च होता है, जैसे मोबाइल आदि, देखिए इन सब चीज़ों में पहले 23.26 था, जो अब बढ़ा करके 30.31 कर दिया गया है। तो इसका मतलब क्या है, देखिए ये जो आपको यहाँ पर चार्ट दिख रहा है, इसका मतलब है ऐसे क्षेत्र जिसमें हमारा खर्च अधिक होता है उनको अब नया जो आधार है इसमें शामिल कर लिया गया है।
आज हमने CPI-IW का जो इंडेक्स है उसमें जो परिवर्तन हुआ उसके बारे में विस्तार पूर्वक जाना। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसको अवश्य शेयर करें ताकि वो भी इसके बारे में जान सकें। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके सामने दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि इस प्रकार के महत्वपूर्ण और उपयोगी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके।